साथियों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2023 से संबंधित एक नई वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि जीएस के जो है सेंशन पर यहाँ पर जो है वीडियो लेकर आइए। तो दोस्तों इस वाले सेंशन में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश कांस्टेबल प्रवेश परीक्षा 2022। हल प्रश्न पत्र है दोस्तों, पिछले वर्ष का है। यहाँ पे परीक्षा तिथि की बात करें 10 जनवरी 2022 की प्रथम पाली का यहाँ पे पेपर है। तो इसमें दोस्तों होने वाले हैं, वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं बता देता हूँ, इसमें जो है 35 क्वेश्चन जीके के हैं, जीके जीएस के, ठीक है। तो दोस्तों 35 क्वेश्चन होने वाले हैं यहाँ पे, तो हम सिर्फ जीएस के प्रश्न यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसमें आपको टारगेट मिला है यहाँ पे 25 क्वेश्चन। दोस्तों 35 क्वेश्चन में से आपको जो है 25 क्वेश्चन यहाँ पर अटैम्प्ट करने हैं किसी भी हाल में, तभी आप जो है अच्छा जो है आपकी तैयारी मानी जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो 35 क्वेश्चन में से कम से कम जो है 25, मतलब 20 से ऊपर तो करना ही करना है स्कोर, और लास्ट में अपना स्कोर बता के जाना 35 क्वेश्चन में से आपके कितने प्रश्न सही रहे, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, चैनल से जरूर जुड़ जाना, ठीक है दोस्तों। और एक चीज़ और कमेंट में बता देना आपका पेपर कब है, मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल प्रवेश परीक्षा 2023 का आपका पेपर किस दिन है बता देना फटाफट से, ठीक है। चलिए वीडियो यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं, चलते हैं प्रथम क्वेश्चन पर। पहले क्वेश्चन पर चल रहे हैं यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपको यहाँ पर ऑन स्क्रीन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो क्वेश्चन पढ़िए, जिसको आंसर है वो बताएगा कमेंट में फटाफट से। हमारे आंसर बताने से पहले आपको यहाँ पे आंसर कमेंट करना है, ठीक है। हम तो बताएंगे ही बताएंगे, ठीक है। तो प्रश्न जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, बासेल नियम किससे संबंधित है? बासेल नियम किससे संबंधित है? चार ऑप्शन दिए हैं, चारों में से बताना है किससे जो है संबंधित है बासेल नियम। ऑप्शन ए की अगर बात करें तो सरकारी क्षेत्र के बैंकों के पुनर्पूंजीकरण से। ऑप्शन नंबर बी की बात करें वाहनों के इंजन संबंधित है। ऑप्शन सी की अगर बात करें दोस्तों महिला की सुरक्षा से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी की बात करें बैंकों के नियोक्ताओं से संबंधित है। तो दोस्तों राइट आंसर पता होगा तो बताइएगा। इसके राइट आंसर के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। इसका जो राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर ए, सरकारी क्षेत्र के बैंकों के पुनर्पूंजीकरण से संबंधित है बासेल का नियम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, ठीक है। ये रहा अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न पढ़िएगा। अगला प्रश्न कह रहा है यहाँ पे, धर्मरथ पल्लव काल की मुख्य स्थापत्य विशेषताओं में से शामिल नहीं है। मतलब यहाँ पे डैश डैश है, इस खालिस्तान की जगह चारों ऑप्शन में से क्या आने वाला है हमें बताना है, ठीक है। तो देखिएगा प्रश्न को थोड़ा समझिएगा, थोड़ा घुमा रहा है प्रश्न। धर्मराज पल्लव काल, धर्मराज रथ पल्लव काल की मुख्य स्थापत्य विशेषताओं में शामिल नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर जो है शामिल नहीं है, इसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर देखिए पढ़ लेते हैं, रथ को भव्य मूर्तियों से सजाया गया है। अगला है टावर में 5 स्तरों और शिखर के शीर्ष पर एक बड़ा स्तूप है। अगला है इसका आधार वर्गाकार है लेकिन मीनार पिरामिड नुमा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी है धर्मराज धर्मराज रथ एक अखंड संरचना है। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर?
तो दोस्तों राइट राइट आंसर की अगर बात करें तो इसका राइट आंसर होने वाला है अपना option number B. Option number B जो है इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों। तो धर्म राजरथ पल्लव काल की मुख्य विशेषताओं में जो है ये वाला जो ऑप्शन नंबर बी है ये शामिल नहीं था, तो ये हो जाएगा अपना right answer option number B. बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस प्रश्न ने थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया अपना, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा डी एम आई सी, जिसका शॉर्ट फॉर्म है, किसका शॉर्ट फॉर्म है? दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा का शॉर्ट फॉर्म क्या है? डी एम आई सी, ठीक है, से नहीं गुजरेगा। तो चार यहाँ पर शहर दिए है दोस्तों, है ना। तो चारों शहर की आप देखना, यहाँ पर अगर हम बात करें चारों शहर की तो चारों शहर जो है मध्य प्रदेश के शहर हैं, ठीक है दोस्तों। तो दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा जो है किस शहर से नहीं गुजरा है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर एक प्रश्न बोल रहा है, ऑप्शन नंबर ए है अपना रतलाम, मध्य प्रदेश का ही शहर है। दू-, दूसरा है यहाँ पे B number Barwani, C number option है भिंड, डी नंबर है नीमच। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो सकता है यहाँ पे बताइए। यहाँ पर हम इसके राइट आंसर की बात कर लेते हैं दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर सी भिंड। दोस्तों भिंड से ये जो है दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा यहाँ से नहीं गुजरेगा, ठीक है। आगे बात करेंगे प्रश्न नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस नृत्य की प्रमुख विशेषता मास्क मुखौटा है? तो यहाँ पे नृत्य से क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हमें टॉपिक पर भी ध्यान देना है किन किन टॉपिक से प्रश्न आ रहे हैं। तो ये जो क्वेश्चन हो गया अपना नृत्य का हो गया, ठीक है, नृत्य का क्वेश्चन ये हो गया दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन ए है कच्ची घोड़ी, ऑप्शन बी है छऊ, ऑप्शन सी है चक्री नृत्य, ऑप्शन डी है यहाँ पे चारी नृत्य। तो निम्नलिखित में से किस नृत्य की प्रमुख विशेषता मास्क या मुखौटा है? तो दोस्तों यहाँ पे ये जो है दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो है एक प्रमुख नृत्य है जिसकी यहाँ पर बात हो रही है। तो ये कौन सा है दोस्तों? इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों। ये जो है छऊ, छऊ जो नृत्य है इसमें जो है दोस्तों मास्क और मुखौटा पहनकर इस नृत्य को यहाँ पर किया जाता है, ठीक है दोस्तों। और इस नृत्य की बात करें तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो है यहाँ पर फेमस नृत्य है, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न, जहाज महल कहाँ स्थित है? दोस्तों जहाज महल बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये, इसका आंसर मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, फटाफट से बताना है यहाँ पे। जहाज महल की अगर बात करें तो कहाँ पर है? ऑप्शन ए में देखिए मांडू दिया है, ऑप्शन बी में पेंच दिया है, ऑप्शन सी में ओरछा है, ऑप्शन डी में है दोस्तों यहाँ पे भोपाल। तो क्या होगा राइट आंसर बताइएगा फटाफट से, आंसर बता दीजिए फटाफट से। तो जहाज महल की अगर बात करें दोस्तों, जहाज महल हमारा कहाँ पर स्थित है? जहाज महल है हमारा मांडू में स्थित, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं यहाँ पे। तो अगला प्रश्न यहाँ पे, मध्य प्रदेश में ओरिएंट पेपर मिल स्थित है। एमपी का क्वेश्चन है दोस्तों, यह भी इजी क्वेश्चन है, ठीक है, यह भी इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन ए दिया हुआ है यहाँ पे सिद्धि, ऑप्शन बी है शहडोल, ऑप्शन सी है यहाँ पे दमोह, ऑप्शन डी है होशंगाबाद। तो मध्य प्रदेश में ओरिएंट पेपर मिल, दोस्तों पेपर मिल की अगर बात करें यहाँ पर शहडोल, ऑप्शन बी यहाँ पर इसका जो है राइट आंसर होगा।
ठीक है, ये ऑप्शन नंबर बी इसका जो है राइट आंसर होगा। मध्य प्रदेश में ओरिएंट पेपर, दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर एक आपको डाउट होगा कि यहाँ पर जो है पेपर जो मिल है वो होशंगाबाद में है, ठीक है, यहाँ पर डाउट हो रहा होगा। लेकिन यहाँ पे होशंगाबाद की अगर बात करें तो यहाँ पर नोट छापने के कागज़ जो है तैयार होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मध्य प्रदेश में जो है ओरिएंट पेपर की बात हो रही है, ठीक है, ओरिएंट पेपर, तो इसका राइट आंसर होगा शहडोल, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से तमिलनाडु की किस नृत्य शैली में लड़कियां मोर का वेश धारण करती हैं? आपने टीवी में या कहीं पर सोशल मीडिया पर देखा होगा मोर के पंख पहनकर जो है नृत्य की शैली की जाती है, तो यह कौन सा नृत्य है? ठीक है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन ए है भरतनाट्यम है, ऑप्शन बी पंपुअट्टम है, ऑप्शन सी है मलयालट्टम है, ऑप्शन डी है मोहिनीअट्टम है। तो कौन सा है दोस्तों जिसमें मोर के पंख जो है धारण करके जो है इस नृत्य शैली को की जाती है? तो यहाँ पर हम इस प्रश्न के राइट आंसर की बात कर लेते हैं। तो ये है दोस्तों मयिलट्टम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है। और मयिलट्टम की बात करें दोस्तों, ये जो है तम-, तमिलनाडु का क्या है, यहाँ पर एक नृत्य है, ठीक है। तो यहाँ पर नृत्य से क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है। हमने पिछला प्रश्न भी जो देखा था नृत्य, नृत्य का ही देखा था, इसके पहले जो क्वेश्चन आया था छऊ नृत्य से आया था, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर नृत्य वाले जो है फटाफट से टॉपिक पढ़ के जाना, ठीक है। अगला यहाँ पे निम्न में कौन सा कथन गलत है? यहाँ पर गलत कथन बताना है हमें, चार कथन दिए होंगे यहाँ पे, थोड़ा एक नीचे है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर चारों हमें दिखने लगे हैं। तो निम्न में से कौन सा कथन यहाँ पर गलत है ये बताना है हमें। भारत ने ओलंपिक में जब अब तक कुल 10 स्वर्ण पदक जीते हैं, ऑप्शन नंबर ए पढ़ चुके हैं, भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 10 स्वर्ण पदक जीत, जीते हैं। अगला यहाँ पे भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 35 पदक जीते हैं। ऑप्शन सी है भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 9 पदक जीते हैं, ठीक है। अगला है भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 18 पदक जीते हैं। तो चारों में से कौन सा सही है, ठीक है। ओलंपिक में जो है भारत ने अभी तक कितने पद यहाँ पर जीते हैं, पदक, स्वर्ण पदक की बात हो रही है, ठीक है। पहले जो है ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर बी में देखिए आप, यहाँ पर भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 35 पदक जीते हैं। यहाँ पर जो है प्रश्न, यहाँ पे सभी ऑप्शन थोड़े अलग अलग है ना। ऑप्शन सी बोल रहा है रजत पदक, ऑप्शन डी बोल रहा है यहाँ पे कुल 18 पदक, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा यहाँ पर सही होगा, आपको आंसर होगा तो बताइए, मैं बताता हूँ। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी की बात करें तो पूरा दिख नहीं रहा है, ये है ऑप्शन नंबर डी की बात करें, भारत ने ओलंपिक में अब तक कुल 18 कांस्य पदक जीते हैं, यही हमारा जो है राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, option number D right answer है, ठीक है। आगे प्रश्न की अगर बात करें हम, ऊपर की ओर चलते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न आठ, ठीक है, नौवां प्रश्न हमें ऊपर मिलेगा, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगला प्रश्न है, दोहा कतर में आयोजित एशियन टेबल टेनिस चैंपियन 2021 में भारत ने कुल तीन पदक जीतकर कौन सा स्थान यहाँ पर प्राप्त किया है? ठीक है दोस्तों, इस इस प्रश्न की बात करें तो 2022 का जो पेपर पूछा गया था उस टाइम में यह करंट अफेयर्स का प्रश्न था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दोहा कतार में आयोजित एशियन टेबल टेनिस चैंपियन दो हज़ार इक्कीस इक्कीस में जो है भारत ने कुल तीन पदक जीतकर कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो क्या होने वाला है इस प्रश्न का राइट आंसर फटाफट से बता दीजिए। इस प्रश्न के राइट आंसर की अगर बात करें हम, ठीक है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अपना बी, पांचवा पांचवा स्थान यहाँ पर प्राप्त किया है, ठीक है। आगे बात करेंगे, मध्य प्रदेश तुलसी एकेडमी का गठन किस वर्ष किया गया था, ठीक है। मध्य प्रदेश तुलसी एकेडमी या अकादमी का जो है गठन किस वर्ष किया गया था? दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा इसका राइट आंसर होगा बताइए। दोस्तों मध्य प्रदेश में तुलसी अकादमी गठ का गठन जो है उन्नीस सौ सत्तासी में यहाँ पर किया गया था, ठीक है। आगे बात करेंगे सिंहस्थ मध्य प्रदेश में प्रत्येक वर्षों के चक्र में आयोजित किया जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर सभी को पता है, ठीक है, स्किप करते हैं। अगला है कॉमनवेल्थ गेम्स, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। कॉमनवेल्थ गेम्स में पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है यहाँ पे। तो पहला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर है राशिद अनवर है, ऑप्शन बी है यहाँ पे के डी राघव, ऑप्शन सी है मिल्खा सिंह, ऑप्शन डी है लक्ष्मीकांत पांडे। तो कॉमनवेल्थ गेम्स में पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो राइट आंसर होने वाला इसका option number C Milkha Singh है, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, अंगूर की खेती और मछली पालन क्रमशः निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, ठीक है। अंगूर की खेती और मछली पालन क्रमशः निम्नलिखित में से किससे यहाँ पर संबंधित है? ऑप्शन है आम याक की खेती, ऑप्शन बी अंगूर मछली पालन, ऑप्शन सी अनानास कपास, ऑप्शन डी ककड़ी रेशम की खेती। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा हमें जो है ऑप्शन घुमा रहे हैं, पर यहाँ पर पूछ रहा है अंगूर एक फल है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अंगूर देखिए ऑप्शन नंबर बी में मछली पालन के साथ में दे दिया है, तो यहाँ पर थोड़ा डाउटफुल क्वेश्चन है, लेकिन इसका जो है राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ही यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर कुछ लोग सोचेंगे कि अंगूर फल है, मछली जीव है, तो दोनों का संबंध कैसे होता हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन ऐसा ही है। यहाँ पर अंगूर की खेती और मछली पालन क्रमशः निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? अंगूर और मछली पालन, ठीक है। आपके जो है प्रश्न में ही यहाँ पर आंसर छुपा है। पहला देखिए यहाँ पे अंगूर बोल रहा है, यहाँ पर बोल रहा है अपना मछली पालन, ठीक है। पहले क्या बोल रहा था यहाँ पे देखिए अंगूर बोल रहा है, ऊपर देखिए प्रश्न में ही आंसर छुपा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पर अंगूर, ठीक है, और इधर साइड में यहाँ पर जो है मछली पालन दिया हुआ है, ठीक है, है ना। ये अंगूर है, ये मछली पालन है, और यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे प्रश्न की ओर।
हद्दू और हंसू खान किसके साथ जुड़े हुए हैं? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर 14, आंसर क्या होगा राइट वाला बता दीजिए। ऑप्शन ए है गलियारा, सॉरी ग्वालियर घराना, सॉरी सॉरी ग्वालियर घराना, ऑप्शन बी है सिंगरौली घराना, ऑप्शन सी है इंदौर घराना, ऑप्शन डी है भोपाल घराना। तो हद्दू और हस्सू खान किससे संबंधित है या किसके साथ जुड़े हुए हैं, किस शहर से यह जुड़े हुए हैं, ठीक है। क्या होने वाला है राइट आंसर यहाँ पे? तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर ए, ग्वालियर घराने से ये जो ये लोग हैं जो है जुड़े हुए हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करेंगे यहाँ पे, मध्य प्रदेश के किस जिले को ऊर्जांचल के नाम से जाना जाता है? दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश की जो ऊर्जा राजधानी है कौन सी है? एक प्रकार से हम कह सकते हैं यहाँ पे मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली है दोस्तों। ये चीज़ें आपको पता होगी जब आप तैयारी कर रहे होंगे तो आपने ये जो है सिंपल सा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी या ऊर्जांचल के नाम से जाना जाता है सिंगरौली। क्वेश्चन घुमा के भी पूछेगा तो कैसे पूछेगा, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कौन सी है, ठीक है। और यहाँ पर अभी क्वेश्चन पूछा है मध्य प्रदेश के किस जिले को ऊर्जांचल कहते हैं, मतलब ऊर्जा से संबंधित मध्य प्रदेश से कोई भी प्रश्न पूछा जाए ऊर्जा से संबंधित तो आंसर होगा सिंगरौली, ठीक है। यहाँ पर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थापत्य शैली फतेहपुर सीकरी में नहीं पाई जाती है? फतेहपुर सीकरी में नहीं पाई जाने वाली स्थापत्य शैली बताइए। पहला है यहाँ पे ऑप्शन है भारतीय, option B Gothic, option C मध्य एशियाई, ऑप्शन डी फारसी। तो क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन बी इसका जो है राइट आंसर होगा दोस्तों गोथिक, ठीक है, गोथिक इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर क्या बोल रहा है देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हर्षवर्धन के राज्य का हिस्सा नहीं था? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है पश्चिमी पंजाब, ऑप्शन बी है बंगाल, ऑप्शन सी है पूर्वी पंजाब, ऑप्शन डी है यहाँ पर मगध। तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा हर्षवर्धन के राज्य का हिस्सा नहीं था? तो इस प्रश्न का होने वाला है right answer option number A पश्चिमी पंजाब, ऑप्शन नंबर ए ही इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में देश के सभी कृषि जलवायु क्षेत्र है वे कितने हैं? ठीक है, मध्य प्रदेश में देश के सभी कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन ए है यहाँ पे सत्रह, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी चौदह, ऑप्शन डी यहाँ पे है नौ। तो क्या होगा राइट आंसर? मध्य प्रदेश में देश के सभी कृषि जलवायु क्षेत्र हैं कितने हैं? यदि आंसर पता हो तो बताइएगा। यहाँ पर है ग्यारह, कितने हैं? ग्यारह, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमें मिलेगा ऊपर, सिर्फ हम जीके के प्रश्न देख रहे हैं यहाँ पे, जीके के प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न अठारहवां क्वेश्चन देख लिए थे, उन्नीसवां क्वेश्चन अपना ये है। तो उन्नीसवां क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु भारत तेल और पेट्रोलियम निर्यातक देशों ओपेक से आयात करता है? ठीक है, तो पहला यहाँ पे पूंजीगत सामान, ऑप्शन बी है यहाँ पे इलेक्ट्रिक मशीन है, option C petroleum, option D उर्वरक। तो निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु भारत तेल और पेट्रोलियम निर्यातक देशों ओपेक से आयात करता है? ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा राइट, इसका आंसर देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों यहाँ पर जो है उर्वरक, उर्वरक जो है तेल और पेट्रोलियम निर्यातक देशों से आयात करता है। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया अपना राइट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से चंदेरी किले का मुख्य द्वार किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन है यहाँ पे। पहला है ऑप्शन नंबर ए की बात करें हवापुर दरवाजा, ऑप्शन बी खूनी दरवाजा, ऑप्शन सी बादल महल गेट, ऑप्शन डी कटी घाटी दरवाजा। क्या होगा राइट आंसर यहाँ पे? तो निम्नलिखित में से चंदेरी किले का मुख्य द्वार कौन सा है यहाँ पे? बी खूनी दरवाजा जो है दोस्तों चंदेरी किले का मुख्य द्वार माना जाता है, खूनी दरवाजा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन एक बीजपत्री पौधों की विशेषता नहीं है? ठीक है, बीजपत्री पौधों की विशेषता। दोस्तों इस प्रश्न की बात करें, विज्ञान का प्रश्न आ गया यहाँ पे। ठीक है, विज्ञान में किस चीज़ से? जीव विज्ञान से, पादप से यहाँ पे प्रश्न पूछा है। तो चौड़ी व और विस्तृत पत्तियाँ ऑप्शन नंबर ए है, ऑप्शन बी बीजपत्र पोषण प्रदान करते हैं, ऑप्शन सी लंबी और संकीर्ण पत्तियाँ, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी जो है तीन के समूह में पुष्प भाग। तो बीजपत्री पौधों की विशेषता कौन सी नहीं है चारों में से? तो बीजपत्री पौधों की विशेषता नहीं है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट होगा। बीजपत्री पौधों में चौड़ी और विस्तृत पत्तियां नहीं पाई जाती है। ठीक है, ये है जो है अपना राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है दोस्तों जीव विज्ञान का अगला प्रश्न है यहाँ पे, सूक्ष्म जीव छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं जिन्हें खालिस्तान के साथ नहीं देखा जा सकता है। दोस्तों सूक्ष्म जीव की अगर बात करें, वेरी सिंपल क्वेश्चन है, हम यहाँ पर नग्न आंखों से नहीं देख सकते। यहाँ पर आपके दिमाग में ऑप्शन नंबर ए भी चल रहा होगा दोस्तों यहाँ पे कि खुली आंख से नहीं देख सकते, पर ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे गलत है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आंखें तो खुली ही रहती है, पर हम बिना लेंस के, बिना यहाँ पे सूक्ष्मदर्शी के यहाँ पर हम जो है सूक्ष्म जीव को नहीं देख पाएंगे। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी ही इसका राइट आंसर होगा, यहाँ पे चकराना मत। ठीक है, अगला प्रश्न है, खुद को हाइड्रेट रखने के लिए मनुष्य को औसतन कितने लीटर का पानी का सेवन जो है करना चाहिए प्रतिदिन? ठीक है, इजी क्वेश्चन है। ठीक है, इजी क्वेश्चन है। अब देखते हैं यहाँ पर किसका राइट आंसर निकल के आता है। ठीक है, खुद को हाइड्रेट रखने के लिए मनुष्य को औसतन कितने लीटर पानी पीना चाहिए? चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, आंसर क्या हो सकता है बताइएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा 3.5 लीटर, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे पादप जानवर कहा जाता है? दोस्तों यहाँ पर अब बात करेंगे तो यहाँ पर जो है पादप से प्रश्न पूछा जा रहा है, जीव विज्ञान का प्रश्न है यहाँ पे। तो निम्नलिखित में से किसे पादप जानवर कहा जाता है, है ना। तो दोस्तों चार ऑप्शन है, पहला है अमीबा, ऑप्शन नंबर बी है प्लेनेरिया, ऑप्शन सी है शैवाल, ऑप्शन डी है युगलिना। तो दोस्तों यहाँ पर जो युगलिना है इसे जो है पादप जानवर कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न की अगर हम बात करें दोस्तों, ये तर्क से संबंधित प्रश्न है। जैसे कि यहाँ पर तर्क दिया हुआ है, रॉन को तैरना बहुत पसंद था और एक दिन उसने रॉस को चुनौती दी। तो ये एक तर्क लॉजिकल प्रश्न है, इसका जो है आंसर ईजिली बन जाएगा, ठीक है। हम इसको स्किप कर रहे हैं, अगले प्रश्न पर चल रहे हैं। अगला भी जो है दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पर टॉपिक देखिएगा, टॉपिक किससे है, रोग से प्रश्न है, ठीक है। रोग से प्रश्न है तो रोग वाले टॉपिक जो है पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्वाइन फ्लू किस वायरस के कारण होता है? दोस्तों हमें यदि क्वेश्चन के यहाँ पे जो है ऑप्शन में आंसर नहीं पता है चारों में से कौन सा आंसर हो सकता है, तो यहाँ पे आपको ट्रिक आजमानी है। ट्रिक ऐसी है कि आपको पहले ऑप्शन एलिमिनेट करना है जो गलत वाले हैं, ठीक है। तो देखिए एचआईवी के बारे में पढ़ा है हम, एचआईवी से स्वाइन फ्लू का कोई संबंध नहीं है, तो ये गलत हो गया। कोरोना वायरस से कोई संबंध नहीं है स्वाइन फ्लू का। यहाँ पर इबोला वायरस का भी कोई संबंध नहीं है यहाँ पर स्वाइन फ्लू से। तो स्वाइन फ्लू का हमारा देखो हमने तीन गलत यहाँ पे एलिमिनेट कर दिए है ना, तो ऑप्शन अपना बी यहाँ पे राइट निकल कर आ गया। तो यही जो है अपना आंसर है, इन्फ्लुएंजा ए वायरस से यहाँ पर स्वाइन फ्लू होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको ऑप्शन एलिमिनेट यहाँ पर करना है, ठीक है। अपना क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर था यहाँ पे 26। अब 27 पर चलते हैं, जो कि नीचे होगा प्रश्न, इधर कहीं पे कॉर्नर में, ठीक है। ये रहा क्वेश्चन नंबर 27, इनमें से कौन सा एक खाद्य फसल नहीं है, ठीक है। चार फसल यहाँ पर दी हुई है, तो खाद्य फसल कौन सी नहीं है इसमें? गेहूँ, सब्जी, धान, मूंगफली, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर ज़्यादातर लोग यहाँ पर सब्जी यहाँ पर जो है जो है चुनेंगे, ठीक है, क्योंकि गेहूँ जो है यहाँ पर दानेदार होता है, मूंगफली दानेदार होती है, धान यहाँ पे दानेदार होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी ज़्यादातर लगा कर आ जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसमें जो है मूंगफली जो है खाद्य फसल नहीं होती, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सी नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, यह भी रोग से प्रश्न है, रोग से प्रश्न है। तो डेंगू किस प्रकार के विषाणु से होता है दोस्तों? वेरी सिंपल क्वेश्चन है। डेंगू की बात करें हम, अभी हमने जैसे कि यहाँ पर रोग से ज़्यादा प्रश्न पूछ रहे हैं, हमने स्वाइन फ्लू का देखा ना अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है। अगला यहाँ पे डेंगू से पूछ लिया क्वेश्चन, तो रोग वाला टॉपिक जो है एकदम पढ़ के जाना। तो डेंगू वाला तो सिंपल है, फ्लेवी वायरस से जो है यहाँ पर डेंगू रोग होता है। अगला देखिए जल प्रदूषण से प्रश्न है, यहाँ पे जल प्रदूषण जल निकाय के दूषित होने के कारण होता है, जैसे नदी का जल, ऑप्शन सी इसका जो है राइट आंसर होगा दोस्तों, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिएगा, झरझरा काला और कोयले का सबसे शुद्ध रूप है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए है कोलतार, option B coke, option C anthracite, option D bituminous. दोस्तों यहाँ पर यदि हमें आंसर नहीं पता हो तो क्या करना है, हमें एलिमिनेट करना है। दोस्तों एंथ्रेसाइट और बिटू बिटुमिनस जो है कोयले की अच्छी यहाँ पर कोयले की अच्छी यहाँ पे जो है मतलब क्वालिटी मानी जाती है। लेकिन यहाँ पर जो है जो कोक है दोस्तों, कोक जो है झरझरा काला और कोयले का सबसे शुद्ध रूप है, ठीक है, कोक। संक्रमण के तरीके और फंगल रोगों के खिलाफ निवारक उपायों के बारे में कौन सा अजीब है? ठीक है दोस्तों, ये भी जो है दोस्तों रोग से यहाँ पे संबंधित प्रश्न है, तो रोग वाला टॉपिक जरूर यहाँ पे कवर करके जाना, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों राइट ए ही ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। संक्रमण जो है संक्रमित व्यक्ति के सीधे संपर्क में आने से नहीं फैलता है। दोस्तों संक्रमण नहीं फैलता है, है ना, संक्रमण जो है व्यक्ति के संपर्क में आने से नहीं फैलता है, वायरस जो है व्यक्ति के संपर्क में आने से फैलता है, ठीक है। संक्रमण नहीं फैलता है लेकिन वायरस फैलता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, ये भी रोग से, देखिए रोग से आपने यहाँ पे चार, चार से पाँच प्रश्न हो गए यहाँ पे रोग से, ठीक है। रेबीज रोग के सबसे महत्वपूर्ण लक्षणों में से एक है, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ही इसका भी जो है राइट आंसर हो जाएगा, एक्रोफिलिया। तो देखिए रोग से यहाँ पर पांच प्रश्न देखने को मिल गए। अगला है चार राज्य वर्गीकरण का प्रस्ताव किसने दिया? ये जो है दोस्तों उस टाइम का करंट अफेयर्स था, 2022 का पेपर है, तो उस टाइम का करंट अफेयर्स था। उस टाइम में यह पूछा गया था चार राज्य वर्गीकरण का प्रस्ताव किसने दिया, तो यह दिया था दोस्तों यहाँ पे आर एच टेकर ने दिया था, ठीक है। अगला देखिए, आप पर्यावरण संरक्षण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना नहीं चलाओगे? तो दोस्तों परि पर्यावरण संरक्षण के संबंध में यहाँ पर कौन सी हम परियोजना नहीं चलाएंगे, हमें यहाँ पर जो है अधिक हरित ऊर्जा का उपयोग नहीं करना चाहिए, यही ऑप्शन जो है अपना राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पैंतीसवां और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, तो यह प्रश्न कुछ इस प्रकार से, इस आकृति में त्रिभुज की संख्या बताना है। आकृति हमें दी हुई है ऊपर, ठीक है, ऊपर देख लेते हैं। यहाँ पर जो है ये रहा प्रश्न, इसमें जो है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बताने हैं, ऑप्शन यहाँ पर चार दिए हैं, तो इसका आंसर आपके कमेंट करना है, ठीक है, कमेंट करना है और बताइएगा पैंतीस में से कितने प्रश्न आपके सही हैं। वैसे यहाँ पर जो है पच्चीस का टारगेट था, पैंतीस में से कितने यहाँ पर सही आए हैं बता दीजिए, और इसका आंसर कमेंट कर देना, जिसका आंसर यहाँ पर सही होगा उसका हम यहाँ पर पिन कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना स्कोर बता के जाना, ठीक है।